नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। भव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं और 500 सालों का इंतजार आखिरकार अब खत्म होने की कगार पर है। देश ही नहीं विदेशों में भी जश्न का माहौल है, लेकिन ऐसे में भारत की ही कुछ विपक्षी पार्टियों के नेता हैं जो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे और अब भी उनका बाबरी मस्जिद वाला दर्द खत्म नहीं हो रहा। लेकिन राम मंदिर को लेकर खुशी की जगह पर ओवैसी साहब ने कुछ ऐसा कह दिया जिसके बाद सियासी बवाल मच गया और लोकसभा चुनाव को लेकर भी सियासी कयास लगाए जाने लग गए, जिसके बाद कई तरह के सवाल भी सुलग रहे हैं। राम मंदिर से ओवैसी को क्यों है चिढ़? विपक्षी पार्टियों को क्यों लग रही मिर्ची? क्या बाबरी मस्जिद से भड़का रहे ओवैसी? हिंदू वोटरों की तुष्टीकरण का क्यों लगाया आरोप? राम मंदिर से पूरे देश में खुशी की लहर है, लेकिन कुछ लोगों को कुछ ज्यादा ही मिर्ची लग रही है और वो लोगों को भड़काने का काम भी कर रहे हैं। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम है असदुद्दीन ओवैसी का। जी हां, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रमुख और हैदराबाद से लोकसभा सांसद असदुद्दीन ओवैसी सत्ताधारी बीजेपी और विपक्ष को तेवरों के साथ निशाने पर लेने के लिए तो जाने जाते ही हैं। दरअसल सत्ताधारी पार्टी पर ओवैसी हमलावर तो होते हैं, लेकिन विपक्षी पार्टियों को भी अब वो नहीं बख्श रहे हैं। दरअसल अब ओवैसी ने अपने बयानों से सियासी पारा काफी ज्यादा हाई कर दिया है। मीडिया से बातचीत में असदुद्दीन ओवैसी ने अयोध्या में राम मंदिर से लेकर विपक्ष का रुख और बाबरी मस्जिद गिराए जाने तक की घटनाओं का जिक्र किया और बीजेपी के साथ ही विपक्ष को भी आड़े हाथों ले लिया। एक तरफ उन्होंने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम को हिंदू वोटरों के तुष्टीकरण की राजनीति करार दिया और कहा कि अब तक जो कुछ हुआ है उसमें विपक्ष की भूमिका भी अहम रही है। उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ उनचास में चोरी छिपे मस्जिद में एक मूर्ति रख दी गई थी, जिसके बाद ही ये पूरा आंदोलन शुरू हुआ। मुसलमानों को मस्जिद में जाने से भी रोक दिया गया। एक तरफ जहां कोर्ट और सरकारों ने संघ परिवार के पक्ष में फैसले लिए, वहीं मुसलमानों को और अलग थलग कर दिया। फिर उन्नीस सौ बानवे में बाबरी मस्जिद के ढांचे को गिरा दिया गया। यह भी इस प्रक्रिया का ही हिस्सा था। उन्होंने आरोप लगाया कि चुनी हुई सरकारों और कोर्ट में बीजेपी संघ परिवार के आश्वासन के बाद भी मस्जिद को आखिरकार गिरा ही दिया गया। इसके बाद 2019 में आए कोर्ट के फैसले ने मंदिर का रास्ता साफ कर दिया। उन्होंने आगे कहा कि मुस्लिम पक्ष ने लीगल टाइटल को लेकर बहस की थी। कोर्ट ने आस्था से जुड़े सबूत की तलाश की और कहा कि हिंदू पक्ष के पास आस्था के सबूत मजबूत हैं। उन्होंने आगे कहा कि मैं कहता हूं कि आस्था के आधार पर फैसला दिया गया होता तो अगर मस्जिद नहीं गिराई जाती तो फैसला क्या होता। हमारे लिए सांत्वना की बात केवल ये रही कि कोर्ट ने मुस्लिम पक्ष के स्तर को माना कि मंदिर गिराकर मस्जिद बनाने की बात के कोई पुरातात्विक प्रमाण नहीं है। बातचीत में आगे ओवैसी ने कहा कि अगर देखा जाए तो बाबरी मस्जिद राम मंदिर का पूरा आंदोलन झूठ की जमीन पर खड़ा था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोई मंदिर नहीं गिराया गया था। असदुद्दीन ओवैसी ने आगे कहा कि राम मंदिर के उद्घाटन के साथ मोदी हिंदू वोटरों पर अपनी पकड़ मजबूत करना चाहते हैं। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे में हुई कार सेवा में अहम भूमिका निभाने वाले बीजेपी के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी को भी निशाने पर लिया और कहा कि उनकी निकाली रथ यात्रा और सांप्रदायिक घटनाओं में मुसलमानों के साथ हिंसा हुई। आगे उन्होंने कहा कि एक बार मोदी ने राम मंदिर की तुलना भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से की थी और कहा था कि मुसलमानों से मस्जिद छीनना उपनिवेशिक सरकार को हराने जैसा है। ओवैसी ने सवाल किया कि वो कहना चाहते हैं कि भारतीय मुसलमान मुसलमान नहीं है। आगे उन्होंने कहा कि कोर्ट के फैसले के बाद होने वाले राम मंदिर उद्घाटन ने वाराणसी, मथुरा और अन्य जगहों पर ऐसे आंदोलनों को मजबूत किया है जो मस्जिद की जगह पर मंदिर होने का दावा करते हैं। आगे उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ बानवे में आए कानून के तहत धार्मिक स्थानों को परिवर्तित करना प्रतिबंधित है, लेकिन वो इसके बावजूद इन जगह पर मंदिर बनाना चाहते हैं और ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि कोर्ट भी इस तरह के मामले चलने देती है। मुझे लगता है कि बाईस जनवरी का ये समारोह आज के दौर के मुसलमानों को उनकी जगह दिखाने की एक सांकेतिक कोशिश है। विपक्ष के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में ना जाने से जुड़े सवाल पर उन्होंने पलटवार सवाल कर दिया और कहा कि कांग्रेस के वरिष्ठ नेता कमलनाथ ने जब कहा कि उन्नीस सौ छियासी में राजीव गांधी और कांग्रेस पार्टी ने मस्जिद का ताला खोला था, क्या वो मंदिर का श्रेय लेना चाहते थे? उन्होंने सवाल किया कि 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को जो हुआ उस पर कांग्रेस और विपक्ष का क्या स्टैंड है? अगर उस वक्त की जीबी पंत सरकार जो कि उत्तर प्रदेश में थी, उन्होंने वहां से मूर्ति हटा ली होती तो क्या आज जो हो रहा है वो होता? क्या कोर्ट का यही फैसला होता? उन्होंने कहा कि बाबरी मस्जिद के गिरने के लिए केवल कांग्रेस ही नहीं बल्कि विपक्ष की दूसरी पार्टियों का रुख भी जिम्मेदार है। उन्होंने शिवसेना नेता उद्धव ठाकरे का जिक्र किया और कहा कि उन्होंने तो इस पर गर्व करते हुए खुले तौर पर कहा कि बाबरी मस्जिद गिराने में उनके कार्यकर्ताओं का हाथ था। सीएम के पद पर रहते हुए उन्होंने कहा कि बाबरी मस्जिद गिराने में उनका हाथ था। ओवैसी ने सवाल किया कि जब कोर्ट में इससे जुड़ा आपराधिक मामला चल रहा था शिवसेना और बीजेपी को कोर्ट में जाकर कहना चाहिए था कि उन्होंने ये किया है। जब कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि मस्जिद गिराने के लिए किसी को जिम्मेदार नहीं ठहराया गया है, मोदी सरकार ने उस पर अपील नहीं की, केवल मुसलमान पक्ष ने ही अपील की थी। विपक्ष के लिए उन्होंने कहा कि जीबी पंत की सरकार से लेकर उन्नीस सौ नवासी में राजीव सरकार में तत्कालीन गृह मंत्री बूटा सिंह का शिलान्यास करना, फिर दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में मस्जिद गिराए जाने तक सत्ता में विपक्ष ही था। उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को भी निशाने पर लिया और सवाल उठाया कि ये किस तरह की विचारधारा है कि आप सरकारी स्कूलों में हनुमान चालीसा और सुंदरकांड का पाठ कराएंगे, क्या आप बीजेपी के रास्ते जाना चाहते हैं? ओवैसी ने आगे कहा कि अरुण जेटली ठीक कहते थे, जब आपके सामने असली है तो कोई नकली के पास क्यों जाएगा। विपक्षी पार्टियों में काफी अधिक कंफ्यूजन है। कुछ दिन पहले 22 जनवरी को राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के दिन केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों को आधे दिन की छुट्टी देने के सरकार के फैसले को लेकर उन्होंने नाराजगी जाहिर की थी। उन्होंने कहा था कि बीजेपी की सरकार वाले एक राज्य ने ईद मिलादुन नबी की छुट्टी कैंसिल की, एक संवैधानिक संस्था ने शुक्रवार की नमाज के लिए मिलने वाले आधे घंटे का वक्त भी छीन लिया। ये केवल बहुसंख्यक की खुशी के लिए किया जा रहा है। दरअसल उनका एक इशारा 2017 में 15 सार्वजनिक छुट्टियां कैंसिल करने के उत्तर प्रदेश सरकार के फैसले की तरफ था, जिसमें ईद मिलादुन नबी की छुट्टी भी शामिल थी। वहीं दूसरा इशारा राज्यसभा के चेयरमैन जगदीप धनखड़ के एक फैसले की तरफ था, जिसमें उन्होंने पोस्ट लंच सत्र के शुरू होने का वक्त ढाई बजे की बजाय दो बजे कर दिया था। कुछ नेताओं का कहना था कि आधे घंटे का वक्त मुसलमान सांसदों के लिए था ताकि वो नमाज अदा कर सकें, लेकिन वो उनसे छीन लिया गया। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि और भी विपक्षी पार्टियों की तरफ से लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं और शंकराचार्यों ने भी कई तरह के सवाल उठाए हैं, हालांकि उन्हें जवाब मिल चुका है। दरअसल अयोध्या के राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम से कांग्रेस ने पहले ही दूरी बना ली है। 16 जनवरी को कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तीसरे दिन ही नागालैंड में राहुल गांधी ने मीडिया से बात करते हुए राम मंदिर में ना जाने को लेकर कहा कि ये चुनावी राजनीतिक प्रधानमंत्री मोदी और आरएसएस का कार्यक्रम है, ऐसे किसी भी कार्यक्रम में उनके लिए जाना बहुत मुश्किल है। राहुल गांधी के बयान के बाद बीजेपी ने कांग्रेस और विपक्षी गठबंधन इंडिया के बाकी दलों पर भी निशाना साधा। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने 17 जनवरी को ही कह दिया था कि प्राण प्रतिष्ठा समारोह से दूरी बनाने वालों लोगों का फिर से बहिष्कार कर सकते हैं। इस पर कांग्रेस ने भी पलटवार किया। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने कहा कि हर घर में मंदिर होता है, ये राजनीतिक समीकरण है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस के ही नेता ने राम मंदिर पर ऐसा अमर्यादित बयान दिया जिसके बाद विपक्ष पूरी तरह से घिर गया। दरअसल कर्नाटक कांग्रेस नेता और कर्नाटक सरकार के मंत्री के एन राजन्ना ने 16 जनवरी को रामलला को लेकर एक विवादित बयान दिया।
के एन राजन्ना ने कहा कि राम मंदिर का इतिहास हजारों सालों का है, लेकिन भाजपा चुनावों के लिए मंदिर बना रही है। भाजपा लोगों को धोखा दे रही है। कांग्रेस नेता ने आगे कहा कि जब बाबरी मस्जिद को ध्वस्त किया गया था तो मैं अयोध्या गया था। तंबू में दो डॉल रखकर उन्हें ये लोग यानी बीजेपी राम भगवान कहने लगे। के एन राजन्ना ने आगे कहा कि जब घर के पास राम मंदिर जाते हैं तो हमें अलग महसूस होता है, लेकिन अयोध्या में मुझे कुछ भी महसूस नहीं हुआ। के एन राजन्ना पर सियासी हंगामा हो रहा है। कर्नाटक के इस मंत्री के बयान पर छत्तीसगढ़ के पूर्व उप मुख्यमंत्री टी एस सिंहदेव ने प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि ऐसे बयानों की कोई जरूरत ही नहीं है। भगवान राम सदियों से लोगों के दिलों में है। मुझे लगता है कि ऐसे बयानों की कोई जरूरत नहीं। यानी कुल मिलाकर राम मंदिर को लेकर विपक्ष के नेताओं के पेट में दर्द खूब तेजी से हो रहा है और आखिर ये क्यों हो रहा है, इस सवाल का जवाब तो वही जानते हैं। फिलहाल सुलगता सवाल में इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।